नमस्कार दोस्तों, आज हम देखने जा रहे हैं राज्य के विरुद्ध अपराधों के विषय में। राज्य के विरुद्ध अपराधों के विषय में यह अध्याय सेवन में दिया गया है, जो आपकी आईपीसी के स्थान पे भारतीय न्याय संहिता 2023 आई है, बीएनएस, उसके अध्याय सात में दिया गया है। जो आपकी बीएनएस है वह एक जुलाई 2024 को लागू हुई थी। इसमें 20 अध्याय हैं, धारा इसमें तीन सौ अट्ठावन है और पैंतालीसवें नंबर का यह एक्ट है। तो राज्य के विरुद्ध अपराधों के विषय में यह धारा एक सौ सैंतालीस से एक सौ अट्ठावन के बीच में वर्णित है। देखते हैं धारा एक सौ सैंतालीस। धारा एक सौ सैंतालीस कहती है, जो कोई भारत सरकार के विरुद्ध युद्ध करता है या युद्ध ऐसे युद्ध का प्रयत्न करता है या ऐसे युद्ध करने का दुष्प्रेरण करता है, वह मृत्यु दंड से या आजीवन कारावास से दंडित किया जाएगा और जुर्माने का भी दायी होगा। तो भारत सरकार के विरुद्ध जो भी युद्ध करता है उसे मृत्युदंड या आजीवन कारावास दिया जाएगा। और यह किस धारा में दिया गया है? धारा एक सौ सैंतालीस में दिया गया है। दृष्टांत देखते हैं। दृष्टांत कहता है का भारत सरकार के विरुद्ध युद्ध में सम्मिलित होता है, का भारत सरकार के विरुद्ध जो युद्ध छिड़ा है उसमें सम्मिलित होता है, का ने इस धारा में की जो परिभाषा है उसके हिसाब से अपराध किया है। युद्ध करना, विद्रोह करना या उसमें शामिल होना बराबर का अपराध है। धारा 148 देखते हैं। जो कोई धारा एक सौ सैंतालीस द्वारा दंडनीय अपराधों में से कोई अपराध करने के लिए भारत सरकार या भारत के बाहर षड्यंत्र करता है या केंद्र सरकार को, किसी राज्य की सरकार को, या तो केंद्र सरकार को या किसी राज्य की सरकार को आपराधिक बल द्वारा, आपराधिक बल के प्रदर्शन द्वारा आंतरित करने या षड्यंत्र करता है, वह आजीवन कारावास से या दोनों में से किसी भांति के कारावास से, या तो आजीवन कारावास दिया जाएगा या फिर आपको जो भी युद्ध करता है उसके लिए दस वर्ष तक की सजा हो सकेगी, दंडित किया जाएगा और जुर्माने का भी दायी होगा। स्पष्टीकरण देखते हैं। आप देख रहे हैं स्पष्टीकरण। इस धारा के अधीन षड्यंत्र गठित करने के लिए आवश्यक नहीं है। षड्यंत्र यदि कोई गठन कर रहा है तो उसके लिए आवश्यक नहीं है कि उसके अनुसरण में कोई कार्य या अवैध लोप किया ही जाए, गठित किया जाए, तभी माना जाएगा। एक सौ उनचास जो कोई भी भारत सरकार के विरुद्ध या तो युद्ध करने या युद्ध करने की तैयारी करने के साशय से पुरुष आयुध या गोला बारूद संग्रह करता है या अन्यथा युद्ध करने की तैयारी करता है, वह आजीवन कारावास से गोला बारूद रखता है, युद्ध करने की तैयारी करता है भारत सरकार या राज्य सरकार से, वह आजीवन कारावास से या दोनों में से किसी भांति के कारावास से जिसकी अवधि दस वर्ष से अधिक नहीं होगी दंडित किया जाएगा और जुर्माने का भी दायी होगा। 150 धारा, जो कोई भी भारत सरकार के विरुद्ध युद्ध करने की परिकल्पना के अस्तित्व को किसी कार्य द्वारा, भारत सरकार के विरुद्ध युद्ध करने की परिकल्पना को अस्तित्व के किसी कार्य द्वारा या किसी अवैध लोप द्वारा इस आशय से, इस आशय से कि इस प्रकार छिपाने के द्वारा ऐसे युद्ध करने को सुकार बनाया जाएगा या वह संभाव्य जानते हुए कि इस प्रकार छिपाने के द्वारा ऐसे युद्ध करने को सुकर बनाएगा, छिपाएगा, वह दोनों में से किसी भांति के कारावास से जिसकी अवधि दस वर्ष तक की हो सकेगी दंडित किया जाएगा और जुर्माने का भी दायी होगा। धारा एक सौ इक्यावन, जो कोई भी भारत सरकार के राष्ट्रपति या राज्य के राज्यपाल को ऐसे राष्ट्रपति या राज्यपाल की विधिपूर्ण शक्तियों में से किसी शक्ति का किसी प्रकार करने के लिए या प्रयोग करने से विरत रखने के लिए प्रेरित करने या विवश करने के आशय से ऐसे राष्ट्रपति या राज्यपाल पर हमला करता है। यदि यदि भारत के राष्ट्रपति या राज्यपाल यदि शक्तियों का प्रयोग कर रहा है और उन्हें कोई रोकता है या ऐसे रोकने के लिए विवश करता है, इसलिए उन पर हमला करता है या उनका सदोष अवरोध करता है या सदोष परिरोध का प्रयत्न करता है या उसे आपराधिक बल द्वारा या आपराधिक बल के प्रदर्शन द्वारा या आपराधिक बल के प्रदर्शन द्वारा भी आतंकित करता है या ऐसे आतंकित करने का प्रयत्न करता है, वह दोनों में से किसी भांति के कारावास से जिसकी अवधि सात वर्ष तक की हो सकेगी दंडित किया जाएगा और जुर्माने का भी दायी होगा। धारा एक सौ बावन देखते हैं। जो कोई भी प्रयोजन पूर्व या जानबूझकर, जो कोई भी प्रयोजन पूर्व या जानबूझकर बोले गए लिखे गए शब्दों द्वारा या संकेतों द्वारा या दृश्य रूपण या इलेक्ट्रॉनिक सूचना द्वारा।
या किसी भी प्रयोग के साधन द्वारा प्रयोग करने के अन्यथा अलगाव या सशक्त विद्रोह या विध्वंसक क्रियाकलापों को प्रदीप्त करता है या प्रदीप्त करने का प्रयत्न करता है या अलगाववादी क्रियाकलापों की भावनाओं को बढ़ाता है या भारत की संप्रभुता, भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता को खतरे में डालता है या ऐसे कृत्य में सम्मिलित होता है या फिर खतरे में डालता है या सम्मिलित भी होता है या उसे कारित करता है, वह आजीवन कारावास से जो भी ऐसा करेगा भारत की एकता, अखंडता, संप्रभुता को खतरे में डालेगा, सम्मिलित करेगा, ऐसे करने की कोशिश करेगा, वह आजीवन कारावास से या ऐसे कारावास से जो सात वर्ष तक का हो सकेगा दंडित किया जाएगा और जुर्माने का भी दायी होगा। स्पष्टीकरण देखते हैं। इस धारा में निर्दिष्ट क्रियाकलाप प्रदीप्त किए बिना या प्रदीप्त करने का प्रयत्न के बिना विधिपूर्ण साधनों द्वारा उनको परिवर्तन करने की दृष्टि से सरकार के उपायों या प्रशासनिक या अन्य क्रिया के प्रति अनुमोदन प्रकट करने वाला टीका टिप्पणी इस धारा के अधीन आपराधिक गठन नहीं करती है, वह दूसरी धारा के अधीन होगा। धारा एक सौ तिरपन, जो कोई भी भारत सरकार से शांति का संबंध रखने वाले किसी राज्य की सरकार के विरुद्ध युद्ध करता है, जो कोई भी भारत सरकार से शांति से संबंध रखने वाले किसी विदेशी राज्य की सरकार से युद्ध करता है या ऐसा युद्ध करने का प्रयत्न करता है या ऐसा युद्ध करने के लिए दुष्प्रेरण करता है, वह आजीवन कारावास से, जिससे भारत के संबंध अच्छे हैं, यदि उस सरकार से युद्ध करता है कोई भी तो उसे दंड दिया जाएगा या तो आजीवन कारावास से, जिसमें जुर्माना भी जोड़ा जा सकेगा, या दोनों में से किसी भांति के कारावास से, जिसकी अवधि सात वर्ष तक की हो सकेगी, जिसमें जुर्माना भी जोड़ा जा सकेगा, जुर्माने से भी दंडित किया जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं धारा एक सौ चौवन। धारा एक सौ चौवन कहती है, जो कोई भारत सरकार से शांति का संबंध रखने वाले किसी विदेशी राज्य से राज्य क्षेत्र में लूटपाट करता है, या तो लड़ाई करता, युद्ध करता है या लूटपाट करता है या लूटपाट करने की तैयारी करता है, वह दोनों में से किसी भांति के कारावास से, जिसकी अवधि सात वर्ष तक की हो सकेगी, दंडित किया जाएगा और वह जुर्माने का और ऐसी लूटपाट करने के लिए उपयोग में लाई गई या उपयोग में लाई जाने के लिए आशिक या ऐसी लूटपाट द्वारा अर्जित संपत्ति की जब्ती का भी दायी होगा। ऐसी कोई करता है, लूटपाट करता है, जिस भी देश से हमारे अच्छे संबंध हैं, तो वो चीज़ जब्त कर ली जाएगी और सात वर्ष तक की सजा और जुर्माने का भी दायी होगा।
धारा 155 देखते हैं, जो कोई किसी संपत्ति को यह जानते हुए प्राप्त करता है कि वह धारा एक सौ तिरपन और एक सौ चौवन में वर्णित अपराधों में से किसी के किए जाने में ली गई है। धारा एक सौ तिरपन और धारा एक सौ चौवन वर्णित अपराधों में से किसी के लिए ली गई है। तो जो एक सौ तिरपन जो आपकी धारा है, किसी भी देश से हमारे अच्छे संबंध हैं उसके लिए युद्ध करते हैं उससे। धारा एक सौ चौवन है कि जो किसी भी देश से हमारे अच्छे संबंध है उससे लूटपाट करते हो। तो वर्णित अपराधों में से किसी के प्रयोजन के लिए ली गई है, वह दोनों में से किसी भांति के कारावास से जिसकी अवधि सात वर्ष तक की हो सकेगी दंडित किया जाएगा और जुर्माने का भी दायी होगा। इस प्रकार प्राप्त की गई संपत्ति भी जब्त कर ली जाएगी। धारा एक सौ छप्पन, जो कोई भी लोक सेवक होते हुए और किसी राज्य कैदी और युद्ध कैदी को अभिरक्षा में रखते हुए स्वेच्छा ऐसे कैदियों को किसी ऐसे स्थान से जिसमें ऐसा कैदी परिरुद्ध है निकाल भगाना भगाने देता है, वह आजीवन कारावास से या दोनों में से किसी भांति के कारावास से जिसकी अवधि दस वर्ष तक हो सकेगी दंडित किया जाएगा, जुर्माने का। यदि कोई लोक सेवक होते हुए राज्य कैदी है, युद्ध कैदी है और उन्हें भगा देता है तो उनके लिए आजीवन कारावास भी हो सकता है, दस वर्ष तक की सजा भी हो सकती है, जुर्माना से भी दायी होंगे। धारा एक सौ सत्तावन, जो कोई भी लोक सेवक होते हुए किसी ऐसे राज्य कैदी या युद्ध कैदी को अभिरक्षा में रखते हुए अपेक्षा से ऐसे कैदियों को किसी परिरुद्ध स्थान से जो कैद के परिरुद्ध हैं निकाल भगाने में सहज करता है, वह सादा कारावास से जिसकी अवधि तीन वर्ष तक की हो सकेगी दंडित किया जाएगा और जुर्माने का भी दायी होगा। एक देखते हैं एक सौ अट्ठावन और लास्ट धारा है, जो कोई जो कोई भी यह जानते हुए किसी राज्य कैदी युद्ध कैदी को विधिपूर्ण अभिरक्षा से निकाल भगाने में मदद करता है या सहयोग देता है या किसी ऐसे कैदियों को छुड़वाता है या छुड़वाने का प्रयत्न करता है या किसी ऐसे कैदियों को जो विधिपूर्ण अभिरक्षा से निकल भागा है संशय देता है, छिपाता है या ऐसे कैदियों को फिर से पकड़े जाने के प्रतिरोध करता है या करने का प्रयत्न करता है, यह आजीवन कारावास से या दोनों में से किसी भांति के कारावास से जिसकी अवधि दस वर्ष तक की हो सकेगी दंडित किया जाएगा और जुर्माने का भी दायी होगा। स्पष्टीकरण देखते हैं। स्पष्टीकरण कहता है कोई राज्य कैदी या युद्ध कैदी ऐसे अपने पैरोल पर भारत से कतिपय सीमाओं के भीतर समग्र रूप से विचरण की अनुमति है, विधिपूर्ण अभिरक्षा से निकल भागा है, वह तब तक कहा जाता है जब तक सीमाओं से उसके भीतर उसे समग्र रूप से विचरण करने की अनुमति है और परे चला जाता है तो यह माना जाता है। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे अध्याय आठ के बारे में। अध्याय आठ में दिया गया है सेना, नौसेना, वायुसेना से संबंधित अपराधों के विषय में। तो ये रहा आपका राज्य के विरुद्ध अपराधों के विषय में संपूर्ण जानकारी। यह आपका अध्याय सात था, यह आपका संपूर्ण अध्याय था। ऐसी ही जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे सबसे पहले आप तक जानकारी पहुँच सके। हम लॉ, इंग्लिश और एमपी जीके से संबंधित क्लास लाते रहते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट करना। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.